हेलो स्टूडेंट्स, लेटेस्ट वीडियो में हमने सेवेंथ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट किया था, difference between differentiate between homozygous and heterozygous. इस वाले में हम linkage और crossingover से स्टार्ट करते हैं। चलो, तो क्या है linkage और crossingover की differentiating features. Linkage, linkage is a process, linkage एक तरीके का प्रोसेस है जिसमें टू और मोर जीन्स, दो या दो से ज़्यादा जीन्स लिंक्ड टुगेदर, वो एक साथ लिंक्ड रहते हैं, मतलब बिल्कुल एक साथ रहते हैं, करीब करीब रहते हैं, and inherit from one generation to next generation, और एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाता है। जब भी कोई भी दो जीन एक साथ, ये दो जीन है या तीन जीन है, जितने भी जीन है, सपोज ये ए, ये बी और ये सी, ये सी, ये तीनों जीन अगर एक साथ दो तीन चार जनरेशन तक एक साथ ही इनहेरिट होते हैं, तो इन जीन्स को हम लिंक्ड जीन कहते हैं। और ये जो प्रोसेस होता है लिंक होकर के, एक साथ लिंक होकर के इन जीन्स का एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाना, वो ही linkage होता है। ठीक है, अब crossingover क्या होता है? Crossing over is a exchange of gene. Crossing over क्या होता है? इसमें एक्सचेंज होता है जीन्स का। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, जैसे ये एक क्रोमोसोम है, यहाँ पे बना लेते हैं, ये एक क्रोमोसोम है और ये दूसरा क्रोमोसोम है। जब मियोसिस होता है तो मियोसिस के फर्स्ट मियोसिस में, मियोसिस के दो होते हैं ना, मियोसिस में दो मियोसिस होता है, meiosis first and meiosis second. जो फर्स्ट मियोसिस होता है उसके अंदर crossingover होती है, तो उसमें क्या होता है कि होमोलोगस क्रोमोसोम का ये वाला पार्ट तो इधर आके लग जाएगा और ये वाला पार्ट इधर चला जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, ये ऐसे हो जाएगा नया जो बनेगा क्रोमोसोम, और ये ऐसे हो जाएगा crossingover के बाद में। तो क्या हो रहा है, यहाँ पर जीन का एक्सचेंज हो रहा है। ठीक है, तो देखो एकदम अपोजिट बात है। Linkage क्या होता है, जहाँ पर जीन्स जो होते हैं वो एक साथ एक दो तीन चार जनरेशन तक एक साथ ही इनहेरिट होते हैं, उनको तो linkage, लिंक्ड जीन कहते हैं और इस प्रोसेस को linkage कहते हैं। और crossingover में क्या आता है, वहाँ पर जीन्स का एक्सचेंज हो जाता है, होमोलोगस जीन का एक दूसरे में एक्सचेंज हो जाता है, तो उसको crossingover कहते हैं। आई बात समझ में? फिर है it produces offsprings of parental type. जो linkage से जो जीन्स, जो ऑफ स्प्रिंग्स बनते हैं, लिंक्ड जीन से जो ऑफ स्प्रिंग्स बनते हैं, उनके अंदर सारे के सारे पेरेंट्स वाले ही कैरेक्टर होते हैं, उनमें वेरिएशंस नहीं आती हैं। जबकि crossingover के बाद जो ऑफ स्प्रिंग्स आते हैं उनके अंदर नॉन पेरेंटल टाइप के ऑफ स्प्रिंग्स होते हैं, मीन्स कि उनमें जो कैरेक्टर्स हैं वो थोड़े से जीन के एक्सचेंज हो जाने की वजह से वेरी करते हैं। ठीक है, अब आती है दो जीन के बीच के डिस्टेंस की, है ना। देखो स्ट्रेंथ ऑफ linkage इंक्रीजेज, जो linkage की जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज करेगी as two genes are placed closely, मतलब वो जित-, जीन जितने ज्यादा पास होंगे वो उतने ही ज्यादा लिंक्ड होंगे और वो linkage प्रोसेस को शो करेंगे, ठीक है। Frequency of crossingover get decreased, अब जो फ्रीक्वेंसी होती है crossingover की वो कम हो जाती है if the genes are closely associated. अगर यहाँ पर दो जीन एक साथ होंगे, है ना, तो crossingover की तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, लेकिन जो linkage है उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, ठीक है। Linked genes do not participate in crossingover, जो लिंक्ड जीन्स होते हैं वो crossingover में पार्टिसिपेट ही नहीं करते। अगर वो को-, crossingover में पार्टिसिपेट करेंगे तो वो लिंक्ड जीन नहीं कहलाएँगे, ठीक है। जो crossingover होता है it is a source of variation, ये जनरेशंस में जो वेरिएशंस आती हैं वो crossingover की वजह से ही आती हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस हो गया हमारा linkage और crossingover का। अब डोमिनेंस एंड को डोमिनेंस क्या होता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। देखो व्हेन बोथ द एलील्स, जब दोनों एलील्स पार्शियली एक्सप्रेस्ड देमसेल्व्स, जब दोनों ही एलील अपने आप को पार्शियली एक्सप्रेस करें, मतलब जो डोमिनेंट है वो पूरी तरह डोमिनेंट ना हो, मतलब पार्शियली डोमिनेंट हो, जो रिसेसिव है वो पार्शियली रिसेसिव हो, यानी कि दोनों के दोनों एक दूसरे को एक्सप्रेस कर रहे हैं लेकिन पार्शियली, तो उसको हम बोलते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है। कोडोमिनेंस क्या होता है, when both the alleles fail to show proper dominance and recessiveness, अब वो पूरी पूरी ना तो डोमिनेंट हो पा रहे हैं ना ही रिसेसिव हो पा रहे हैं, एंड फुल्ली एक्सप्रेस देमसेल्व्स, लेकिन दोनों अपने आप को प्रॉपर एक्सप्रेस करते हैं, एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, ठीक है, तो उसको हम कोडोमिनेंस कहते हैं। जो इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है उसके अंदर जो ट्रेट आता है वो एक नया ही निकल के आता है, बिल्कुल नया ट्रेट निकल के आएगा, वो भी मैं एग्जाम्पल में समझाऊँगी कैसे, ठीक है। देखो जैसे both allele contribute in formation of new trait, यहाँ पर जो पार्शियली एक्सप्रेस कर रहे हैं ना दोनों ट्रेट अपने आप को, उससे एक नया ही ट्रेट आके डेवलप हो जाता है। लेकिन को डोमिनेंस में both alleles are fully dominant है। अब यहाँ पर क्या है, ये दोनों के दोनों फुली डोमिनेंट है, यहाँ पर तो इन दोनों के एक्सप्रेशन से एक नया ट्रेट निकल के आ रहा है, लेकिन यहाँ पर दोनों डोमिनेंट हो रहे हैं और दोनों ही अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो new developed trait is resultant of equal mix of two.
एलिस जो है वो इक्वली अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, ठीक है, और उसके मिक्स से कोई नई वैरायटी बन रही है। Here new trait, here in new trait both alleles express each other equally. यहाँ पर वो इक्वली दिखा रहे हैं लेकिन दोनों अलग-अलग एक्सप्रेस होते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल है flower colour of, uh, flower colour in Mirabilis jalapa, और इसका एग्जाम्पल है ए बी ब्लड ग्रुप और कोडोमिनेंस भी मिराबिलिस जलापा में देखी जा सकती है। देखो ये एग्जाम्पल देखो, ये रेड कलर का फ्लावर है मिराबिलिस जलापा का और ये व्हाइट कलर का फ्लावर है। अगर यहाँ पर इनकम्प्लीट डोमिनेंस होती है तो वो पिंक कलर का आता है, मतलब है कि दोनों कलर मिक्स हो गए, दोनों को मिक्स कर देता है। देखो ये लिखा हुआ है, alleles contribute in formation of new trait, new trait and the resultant of equal mix of two, यानी कि यहाँ पर रेड और व्हाइट दोनों को मिलके एक नया ट्रेट आया है। लेकिन कोडोमिनेंस में क्या आता है कि वो दोनों अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं लेकिन अपने अपने कलर में। ये देखो यहाँ पे रेड आ रहा है, यहाँ पे व्हाइट आ रहा है, यहाँ पे व्हाइट आ रहा है, यहाँ पे रेड आ रहा है, मीन्स है कि वो एक साथ होंगे लेकिन अपने अपने ट्रेट को नहीं छोड़ेंगे वो, ठीक है। लेकिन इनकम्प्लीट डोमिनेंस में वो दोनों ही मिलके कोई एक नया ही, अ, ट्रेट ले आएँगे, जैसे कि रेड और ये व्हाइट है, इससे पिंक हो गया, ठीक है। कोडोमिनेंस में वो कहीं से तो रेड है और कहीं से व्हाइट है, ठीक है। तो ये डिफरेंस समझ में आ गया। I hope आपको ये सारा समझ में आ गया। Please subscribe the channel, share the video, like and don't forget to press the bell icon, जिससे कि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you for watching.